Navi Mumbai में Ward आरक्षण में धांधली का खुलासा, M.k.मढवी की मांग, गणेश नाइक और A.B. मिसाल का ब्रेन मैपिंग कराओ। Navi Mumbai मनपा चुनाव की तैयारियों के बीच Ward आरक्षण में बड़ा सनसनीखेज खुलासा सामने आया है। ऐरोली के शिवसेना नगर सेवक M.k.मढवी और विनया मढवी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस धांधली के खिलाफ मनपा के तत्कालीन उपायुक्त अमोल यादव, निर्वाचन उपायुक्त अविनाश सनस और आयुक्त A.B. मिसाल पर संगीन आरोप लगाते हुए कहा कि इन अधिकारियों ने सत्तारूढ़ बीजेपी नेता गणेश नाइक के इशारों पर वार्डों के आरक्षण में धांधली की ताकि अभ्यासु नगर सेवकों को चुनाव से बेदखल किया जा सके। M.k.मढवी ने कहा कि यह आम जनता और लोकतांत्रिक प्रक्रिया का उल्लंघन है, इसलिए आरक्षण नए सिरे से होना चाहिए।
Navi Mumbai म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की जो इलेक्शन, जो आरक्षण डिक्लेयर किए गए, वो पूरा निवडणूक आयोग के आयुक्त, Navi Mumbai की जनता का और यहाँ के जो कार्यकर्ते हैं उन लोग को पूरी तरह दिशा भूल करके पूरा गलत आरक्षण निकाला हुआ है। क्योंकि निवडणूक आयोग का आदेश है, अध्यादेश है, राइटिंग में अध्यादेश है, लिखा हुआ है उसके अंदर कि 2011 का जनगणना के हिसाब से आरक्षण तुम लोग को रखना है। इन लोगों ने अध्यादेश में दिया है 2005, 2010, 2015 और 2020। जब भी निवडणूक आयोग के अध्यादेश में ही लिखा है कि 2011 का जनगणना के अनुसार करना है, तो 2005 का सवाल किधर उठता है, 2010 का सवाल किधर उठता है? औरंगाबाद खंडपीठ हाई कोर्ट का 2007 में उसका रिजल्ट लगा हुआ है कि एस सी एन टी का भी रोटेशन होना चाहिए। तो जितने भी S C N T ward पूरे Navi Mumbai में लगे हुए वो आएंगे ही नहीं है, क्योंकि उनका नंबर आने के लिए और 10 साल लगेगा। सब लॉटरी कहाँ पे निकाली है? जो एस सी एन टी वगैरह जो करके वो सब करके हो गया और 5-6 लोगों का चिट्ठी डाल दिया और बोल दिया इतने Ward ये ये हो गए, इतने Ward ये ये हो गए। ये इसको प्रक्रिया नहीं बोलती है। उधर प्रक्रिया लॉटरी सिस्टम प्रक्रिया होने से पहले हम लोग जैसे विष्णु भाव गुट नाट्यगृह में घुस रहे, मेरे हाथ में थमा दिया, तुम्हारा Ward क्रमांक 16 एससी हो गया। इसके पीछे भी उनका प्लानिंग था। तो नवीन गौते को नहीं रखा हुआ है वहाँ पे, सुधाकर सोनवणे को नहीं रखा हुआ है, वहाँ पे आनंद सुतार को नहीं रखा हुआ है, वहाँ पे हमें नहीं रखा हुआ है, द्वारकानाथ भोईर को नहीं रखा हुआ है, किशोर पाटकर को नहीं रखा हुआ है, विठ्ठल मोरे को नहीं रखा हुआ है, नामदेव भगत को नहीं रखा है, सोमनाथ म्हात्रे वास्कर को नहीं रखा हुआ है। वो हमारी जो और अच्छी बात करने वाली जो हमारी सरोज सरोज पाटिल थी, उनका अभी वो गांव उसको भी एससी कर दिया है। जो हाउस में अभ्यासु वृत्ति के जो थे, जो हाउस में अच्छी तरह से बात करने वाले थे, उनको सबको उड़ा दिया है। तो ये ये, ये कहाँ का तरीका है?
गौरतलब है कि निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशानुसार आम चुनाव को निष्पक्ष, भयमुक्त और पारदर्शी तरीके से कराने का प्रावधान है, लेकिन Navi Mumbai में चुनावी प्रक्रिया में धांधली की गई। M.k.मढवी ने बीजेपी नेता गणेश नाइक का नाम लिए बिना खुला आरोप लगाया कि मनपा के प्रभाग आरक्षण का काला कारनामा सब कुछ व्हाइट हाउस में किया गया। इसमें तत्कालीन आयुक्त और अब के कोकण आयुक्त A.B. मिसाल के नेतृत्व में उपायुक्त अमोल यादव और निर्वाचन उपायुक्त अविनाश सनस शामिल हैं। मढवी ने इस मामले की सच्चाई उगलवाने के लिए सभी अधिकारियों की ब्रेन मैपिंग कराने की भी मांग की। उन्होंने यह भी दावा किया कि अगर आरोप गलत हुए तो मैं हर सजा भुगतने के लिए तैयार हूं।
और एक जो गलत करके रखा है, ये गलत व्हाइट हाउस ब्लैक हाउस में हुआ है और उनको साथ दिया हुआ है निवडणूक आयोग के उपायुक्त अविनाश सनस, Navi Mumbai महानगरपालिका के उपायुक्त अमोल यादव और तत्कालीन आयुक्त मिसाल साहब। कमेटी कमेटी जो नेमनी चाहिए, गठित करनी चाहिए, वो कमेटी पे उत्कृष्ट उत्कृष्ट काम करने वाले प्रामाणिक अधिकारी को ही वो कमेटी में लेना है और वो कमेटी नेम के वो काम करना है। इन लोगों ने गलत काम कर रहे करके, व्हाइट हाउस ब्लैक हाउस में जाके काम कर रहे करके, वो कमेटी में जो एक अतिरिक्त आयुक्त, देखिए वहाँ पे जिस टाइम में ये लॉटरी सिस्टम हो गई तभी एक भी वहाँ पे अतिरिक्त आयुक्त नहीं थे। तो एक अतिरिक्त आयुक्त जब भी इस प्रक्रिया से आउट होता है तो इसका मतलब क्या होता है? तो ये जो कुछ किया हुआ है ये सब गलत काम किया हुआ है और ये गलत काम करने वालों के ऊपर इनका ब्रेन मैपिंग लेना चाहिए। ब्रेन मैप मैंने जो बोला one G two G three G और जो उपायुक्त निवडणूक आयोग, उपायुक्त Navi Mumbai महानगर पालिका और आयुक्त, इनका ब्रेन मैपिंग लेके अगर वो ब्रेन मैपिंग के अंदर ये मैंने कहा हुए ये जो किया हुआ है वो उनके ब्रेन मैपिंग अगर स्पष्ट नहीं हुआ तो मुझे न्याय दालन के ऊपर जो कलम रहते हैं वो कलम के तहत मुझे जो सज़ा है वो मैं सज़ा लेने को तैयार हूँ।
फिलहाल Ward आरक्षण को लेकर हाईकोर्ट में मामला विचाराधीन है। कोर्ट ने फैसले से पहले मतदाता सूची जारी करने पर रोक लगा रखी है। देखना होगा कि सोमवार को होने वाली अगली सुनवाई में अदालत का फैसला किस तरफ जाता है। हालांकि इतना तो सच है कि Ward आरक्षण में धांधली के खुलासे ने एक बार फिर Navi Mumbai की राजनीति को गर्मा दिया है। Bureau report, tv1 India.
Latest update और खबरों के लिए tv1 India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।